बीएसटीसी सेकंड टेस्ट पेपर में आप सभी का स्वागत है। साथियों, इससे पहले फर्स्ट पेपर के अंतर्गत हम 20 महत्वपूर्ण जनसंख्या से रिलेटेड क्वेश्चंस कर चुके हैं। यदि आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को आप देख सकते हैं। आज इस सेकंड टेस्ट पेपर में साथियों हम बात करने वाले हैं उन इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चंस की जो कि राजस्थान के भूगोल और संस्कृति से जुड़े हुए हैं। हमारी इस सीरीज की आने वाली प्रत्येक वीडियो से लगातार जुड़ने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि साथियों हम बीएसटीसी के एग्जाम तक आपको इसके जीके और teaching aptitude, reasoning, Hindi, Sanskrit और इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज में वीडियोस लेकर आ, आ रहे हैं। तो प्रत्येक वीडियोस लगातार आप तक पहुंचते रहे, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। इसी के साथ में साथियों यदि आप हमारी प्लेलिस्ट में जाते हैं तो वहां पर भी आपको कंपटीशन से रिलेटेड प्रत्येक सब्जेक्ट की वीडियोज मिल जाएगी, आप वहां जाकर के भी इनका विस्तार से अध्ययन कर सकते हैं। तो आइए अब चलते हैं आज की सीरीज के इस पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि विख्यात स्मारक अढ़ाई दिन का झोंपड़े का निर्माण किसके द्वारा किया गया। तो आपके सामने ऑप्शन है, आप अपना सेल्फ टेस्ट भी करते रहें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी तैयारी कैसी है और इन 20 प्रश्नों में से आपने कितने प्रश्नों के सही जवाब दिए। कुतुबुद्दीन ऐबक, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद गोरी और बलबन। काफ़ी सरफेसली क्वेश्चन है, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा कुतुबुद्दीन ऐबक। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, फटाफट से आप आंसर सोचते जाइए और कमेंट में लिख के बताते जाइए कि आपका सही आंसर क्या रहा। कि बजट 2013-14 के अनुसार राजस्थान में 1 लाख से ज़्यादा जनसंख्या वाले शहर हैं। यहाँ पर साथियों 2013 बजट कर देने करती है क्योंकि अभी तक 2011 में आखिरी जनगणना हुई है और जो 21 की जनगणना है उसका काम अब चलने वाला था जो कि बीच में रोक दिया गया है। तो फिलहाल ये आंकड़े 2011 की जनगणना को बताते और उसके अनुसार साथियों आप बताइए कि 30 शहर, 29 शहर, 25 शहर या फिर 27 शहर। यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो होगा 29 शहर, अर्थात 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में 1 लाख से ज़्यादा आबादी वाले कुल शहर 29 हैं। बात करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की। आप देख सकते हैं कि त्रैमासिक शोध पत्रिका एनल्स ऑफ एरिड जोन, देखिए यहाँ पर इस पत्रिका का नाम है एनल्स, एनल्स ऑफ एरिड जोन को प्रारंभ करने में महत्वपूर्ण योगदान किसका रहा? काजरी संस्थान का, तबीजी जो अजमेर में है बीज मसाला अनुसंधान संस्थान उसका, या फिर कृषि अनुसंधान केंद्र जयपुर का, या फिर नेशनल कृषि अनुसंधान केंद्र दिल्ली का। यहाँ पर आपका जो सही आंसर होने वाला है वो है ए, अर्थात काजरी जो जोधपुर है यही एनल्स ऑफ एरिड जोन को प्रारंभ करने में महत्वपूर्ण योगदान देने वाला संस्थान है। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया इको डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, ध्यान दीजिए, इंडिया इको डेवलपमेंट प्रोजेक्ट केंद्रीय प्रवर्तित योजना के अंतर्गत विश्व बैंक की सहायता से राज्य में किस अभयारण्य में चलाई जा रही है? अर्थात इस केंद्र प्रवर्तित योजना के अंतर्गत विश्व बैंक की सहायता से राज्य के किस अभयारण्य में यह प्रोग्राम चलाया जा रहा है? बाघ परियोजना सरिस्का, बाघ परियोजना सवाई माधोपुर, या फिर बाघ रिजर्व बिहार, या फिर बांदीपुर बाघ रिजर्व कर्नाटक। तो कंफर्म है राजस्थान से जुड़े हुए क्वेश्चन हैं, तो बी आंसर आपका सही होगा कि बाघ परियोजना जो रणथंभौर सवाई माधोपुर, वहां पर ये इंडिया इको डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया जा रहा है। देखते हैं आज के अगले क्वेश्चन को। आज का पांचवा क्वेश्चन है आपके लिए कि हिमालय और नीलगिरी पर्वतमालाओं के बीच में स्थित सर्वाधिक ऊंची पर्वत चोटी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी परीक्षाओं में साथियों ये पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर तो आप सभी को देना है। बताइए, सह्याद्री, गुरु शिखर, विंध्याचल या फिर रघुनाथगढ़। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर है वो सही आंसर होगा गुरु शिखर। हिमालय और नीलगिरी के बीच में भारत में जो ऊंची, सर्वाधिक ऊंची चोटी है उसका नाम है गुरु शिखर। देखते हैं आज के छठे क्वेश्चन को। अकबर का जन्म कहाँ हुआ? आप देख सकते हैं अलवर में, हिंदल के यहाँ, ईरान में शाह तहमास्प के यहाँ, कंधार में मिर्जा कामरान के यहाँ, या फिर अमरकोट के राणा वीरसाल के यहाँ। तो यहाँ पर आप सही आंसर देख सकते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक है और ये आपका यहाँ पर डी आंसर सही होगा, अमरकोट के राणा वीरसाल के यहाँ अकबर का जन्म हुआ था। आपको बता दें, जब हुमायूं को शेरशाह सूरी ने युद्ध में पराजित कर दिया था तो उसके बाद में हुमायूं जंगलों में भटकता रहा और वहीं इसी दौरान अमरकोट के अंतर्गत राणा वीरसाल के यहाँ अकबर ने जन्म लिया था। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। आज का सातवां क्वेश्चन आपके लिए कि राजस्थान में निजी क्षेत्र के पहले बिजली घर की स्थापना किस जिले में की गई? ध्यान दीजिए यहाँ पर निजी क्षेत्र का पहला बिजली घर राजस्थान का, भरतपुर, कोटा, चित्तौड़गढ़ या बाड़मेर। तो यहाँ पर आप सोचिए आपका सही आंसर वो है बाड़मेर। बाड़मेर में राजस्थान में निजी क्षेत्र के पहले बिजली घर की स्थापना की गई। आज का आठवां क्वेश्चन है, राजस्थान की वह झील जिसके किनारे हाथी गुम्फा, चंपा गुम्फा, राम झरोखा आदि गुफाएं और सनसेट पॉइंट, हनीमून पॉइंट इत्यादि पर्यटक स्थल स्थित हैं, वह राजस्थान की कौन सी झील है? राजसमंद, कोलायत, नक्की झील या फिर बालसमंद झील। यहाँ पर आपका सही आंसर होगा सी, अर्थात नक्की झील राजस्थान की वह झील है जिसके किनारे पर ये पर्यटन स्थल बने हुए हैं।
आज का नौवां क्वेश्चन है, किस नए राज्य के सन 2000 में गठन के बाद राजस्थान देश का सबसे बड़ा राज्य बना? आपको बता दें इससे पहले मध्य प्रदेश देश का सबसे बड़ा राज्य था। तो इसमें से आप ध्यान दीजिए, उत्तरांचल को अलग किया, झारखंड को, छत्तीसगढ़ को या कोई नहीं। तो आप सभी को मालूम है छत्तीसगढ़ को अलग करने के बाद में ही राजस्थान पूरे देश में अब सबसे बड़ा राज्य बन गया है। आज का अगला क्वेश्चन है, सिरोही के किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की? बहुत सरफेसली क्वेश्चन है। शासमल, लक्ष्मण, शिव सिंह या लूम्बा? बिल्कुल आपका जो सही आंसर है वो सी है। शिव सिंह के समय में ही सिरोही ने ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी। आज का अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा और सबसे छोटा संभाग कौन सा है? जोधपुर या कोटा, जोधपुर भरतपुर, जयपुर कोटा या जयपुर भरतपुर? बिल्कुल सरफेसली क्वेश्चन है, सही होना चाहिए सभी का जोधपुर और भरतपुर, क्योंकि जोधपुर सबसे बड़ा संभाग और भरतपुर सबसे छोटा और सबसे नवीनतम संभाग है। बात करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की। टॉडगढ़ की पहाड़ियां किस जिले में? तो रावली टॉडगढ़ सभी को मालूम होना चाहिए, नागौर, उदयपुर, अजमेर या फिर बाड़मेर। यहाँ आपको सभी को आंसर सही हो जाना चाहिए। ये टॉडगढ़, रावली टॉडगढ़ की पहाड़ियाँ कहाँ हैं? अजमेर में विस्तृत है। बिल्कुल सही आंसर है आपका अजमेर। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटा बैराज से निकाली गई कौन सी नहर मध्य प्रदेश में 248 किलोमीटर तक जाती है? दाईं, बाईं, दोनों या कोई नहीं? सही आंसर होगा दाईं नहर। ए आंसर आपका सही है। कोटा बैराज से जो दाईं नहर निकाली गई वो नहर मध्य प्रदेश में दो सौ अड़तीस किलो, अड़तालीस किलोमीटर तक जाती है। आज का अगला क्वेश्चन है, राज्य में कोयले पर आधारित कौन सी योजना प्रारंभ की गई? सिंगरौली, सूरतगढ़, बरसिंहसर या कोई नहीं? तो कोयले आधारित जो प्रोजेक्ट है वो कौन सा है? सही आंसर होगा आपका यहाँ पे सी, अर्थात बरसिंहसर प्रोजेक्ट कोयले पर आधारित योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का, मुगल शासक जहांगीर किस राजपूत राजकुमारी से उत्पन्न था? आपको बता दें कि अकबर की रानी थी वो और सबसे प्रिय रानियों में से एक थी, राजपूत रानी थी वो, जिससे ये जहांगीर उत्पन्न हुए थे। तो मानबाई, भानुमति, हरकाबाई या फिर जगत गोसाई। तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पे सी, अर्थात हरकाबाई वो रानी थी जिससे जहांगीर उत्पन्न हुआ था। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है, कौन सा जोड़ा सही नहीं है, सुमेलित नहीं है? बताइए। जाखम नदी छोटी सादड़ी प्रतापगढ़ से निकलती है, सही है या गलत? सोम नदी बीछामेड़ा उदयपुर से निकलती है, सही है या गलत? कांतली नदी खंडेला की पहाड़ी सीकर से निकलती है, सही या गलत? या इनमें से कोई नहीं? तो आपको बता दें आपका सही आंसर होगा डी, क्योंकि ये सभी बिल्कुल सही है, इनका उद्गम स्थल बिल्कुल सही है। जाखम छोटी सादड़ी प्रतापगढ़ से ही निकलती है, सोम बीछामेड़ा उदयपुर से, जबकि कांतली खंडेला की पहाड़ी सीकर से ही निकलती है। तो आपका डी आंसर यहाँ पर सही जाएगा। आज का अगला क्वेश्चन है, भैंस रोड गढ़ के निकट चूलिया जलप्रपात के निकट चंबल में कौन सी नदी आकर मिलती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बामनी, पार्वती, काली सिंध या सीप? तो सोच लिया होगा आपने आंसर, तो फटाफट से बता देते हैं आपका आंसर यहाँ होगा ए, अर्थात बामनी वो नदी है जो भैंसरोडगढ़ के निकट चूलिया जलप्रपात के निकट चंबल में आकर के और मिलती है। आज का अगला क्वेश्चन, सुमेल युद्ध कहाँ हुआ था? तो सुमेल युद्ध का स्थल कौन सा है? उदयपुर में, भरतपुर में, अजमेर में या पाली में? तो आप सभी को आना चाहिए आंसर, बिल्कुल सरफेस है। सही आंसर जाएगा आपका डी, अर्थात सुमेल जैतारण पाली में स्थित है, ये आपका सही आंसर है। बात करते हैं आज के सेकंड लास्ट क्वेश्चन की, और ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि कथन, दो कथन दिए गए एस और आर. पहला कथन है राजस्थान के वनों में वृक्षों की प्रजातियों में विविधता अधिक देखने को मिलती है। इसका कारण क्या है वो भी देख लीजिए। राज्य में जलवायु कारकों की असमानता और धरातलीय स्वरूपों में विविधता है, इसलिए राजस्थान के वनों में वृक्षों की प्रजातियों में विविधता देखने को मिलती है। तो आप, आपको बताना है कि क्या ये कथन और ये कारण, अर्थात आपको ये बताना है कि जो आपका ये कथन है और जो ये कारण है, क्या ये दोनों सही है या गलत है। देखिए ऐसे क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जाते हैं। एस और आर दोनों सही है और आर एस की सही व्याख्या करता है, ये तो आपका ए। बी कह रहा है एस सही है जबकि आर गलत है, अर्थात ये कथन सही है और कारण गलत है। सी कह रहा है एस और आर दोनों सही है, परंतु जो ये आर है ये एस की सही व्याख्या नहीं करता। डी कह रहा है आपका एस गलत है जबकि आर सही है। तो आप अच्छी तरह सोचें, ऐसा क्वेश्चन साथियों यदि बनता है तो ये इसमें गलती होने के बहुत चांसेज होते हैं, क्योंकि आपको ये तो मालूम है कि राजस्थान के वनों में वृक्षों की प्रजातियों में विविधता अधिक देखने को मिलती है, लेकिन जो कारण है उसको आप सही जस्टिफाई नहीं कर पाओगे। और इसका सही आंसर ए है, अर्थात एस और आर दोनों सही तो हैं ही, इसी के साथ में जो आर है ना, ये आर एस की व्याख्या भी बिल्कुल सही कर रहा है। आप समझिए यहाँ पर ये ऐसे क्वेश्चन गलती कराएँ।
एस और आर दोनों सही तो है, इसी के साथ में जो ये आर है ना कारण, ये कथन जो है ऐसे इसकी व्याख्या बिल्कुल सही कर रहा है कि भाई राजस्थान के वनों में प्रजातियों में विविधता क्यों है, क्योंकि जलवायु स्वरूप और धरातलीय स्वरूप में विविधता है, इसलिए वनों की प्रजातियों में भी विविधता है। तो व्याख्या भी सही कर रहा है। आज का अंतिम क्वेश्चन देखिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। किस सॉफ्टवेयर द्वारा नागरिकों को विभिन्न सुविधाएं एक ही स्थान से प्रदान की जा रही हैं? जैसे सुविधाएं हैं समय पर पंजीयन, लीज, उपहार, बंटवारे, नीलामी इत्यादि संबंधित दस्तावेजों का पारदर्शी व विश्वसनीय लेन देन आदि। तो ऐसा सॉफ्टवेयर बताइए, राज कंप्यू है, राज क्रेस्ट है, राज टावर है या राज वेब है? बहुत ही लेटेस्ट से जुड़ा हुआ क्वेश्चन, टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर जाएगा वो जाएगा राज क्रेस्ट। वो सॉफ्टवेयर है जो नागरिकों को बेहतर सुविधाएं प्रदान कर रहा है। तो साथियों, आपने आकलन कर लिया होगा कि आपके 20 में से कितने क्वेश्चनों का आपने सही जवाब दिया। वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो सभी को वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, क्योंकि आपका लाइक और शेयर से ही हम अगली वीडियो करने के लिए प्रोत्साहित होते हैं। और क्या और इसमें अधिक सुधार किया जाए इसके लिए भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ में ये भी बताइएगा कि आपके लिए हम अगली जो टेस्ट पेपर लेकर आए उसमें कितने प्रश्न रखें और आपको किस सब्जेक्ट में इसमें कठिनाई ज़्यादा महसूस हो रही है। लेकिन साथियों, इतना ज़रूर है कि इस सीरीज़ में हम एग्जाम तक आपको प्रत्येक विषय से रिलेटेड उन क्वेश्चनों से रूबरू करा देंगे जो परीक्षा में आने के बहुत ज़्यादा चांसेज होंगे और आपको इसमें कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा। बस लगातार आप जुड़े रहिए हमारे इस GYANDHARA HARSOLI चैनल के साथ में। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। इसमें आपका हित यही है साथियों कि हमारे द्वारा अपलोड की गई प्रत्येक टेस्ट पेपर का नोटिफिकेशन लगातार आप तक पहुंचता रहेगा। आपकी वीडियो, आज की वीडियो में साथियों बस इतना ही। नमस्कार।